कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच PUNJAB में नए निर्देश PUNJAB में लागू किए गए हैं। आपको बताते चलें कि PUNJAB में नाइट कर्फ्यू लागू किया गया। रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रहेगा curfew. Bar, cinema hall, mall, restaurant 50% क्षमता के साथ खुलेंगे। सभी कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटी अगले आदेश तक बंद रहेंगे। आपको बता दें कि PUNJAB में बीते 24 घंटे में 419 मामले दर्ज किए गए हैं कोरोना के, जिसके चलते ही PUNJAB सरकार ने नए निर्देश जारी किए। बताते चले ये आदेश 15 जनवरी तक के लिए लागू रहेंगे। PUNJAB में एक्टिव केसों की संख्या 1741 पर पहुंच गई है। सरकार ने आदेश जारी किया है कि दोनों कोरोना के डोज वालों को ही प्राइवेट और सरकारी कार्यालय में आने की अनुमति दी जाएगी। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां PUNJAB सरकार की ओर से नई गाइडलाइंस जारी की गई है। PUNJAB सरकार ने नाइट कर्फ्यू का ऐलान कर दिया है। कोरोना के बढ़ते आंकड़ों को देखते हुए PUNJAB सरकार ने नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया। रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा और नाइट कर्फ्यू के दौरान किसी भी व्यक्ति को अपने घर से निकलना वर्जित रहेगा। कोई भी अपने घर से 10 से 5 बजे के बीच नहीं निकल पाएगा। चलिए ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारी संवाददाता ईशा ठाकुर लाइव जुड़ चुकी है इसी खबर पर। ईशा, आपसे जानना चाहेंगे, नई गाइडलाइंस PUNJAB सरकार की ओर से जारी कर दी गई है। नाइट कर्फ्यू के साथ ही तमाम सावधानियां, तमाम पाबंदियां सरकार की ओर से लगाई गई हैं। क्या कुछ पाबंदियां आपसे जानना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, देखिए जो आदेश जारी किए गए हैं 15 जनवरी तक के आदेश लागू रहेंगे। रात 10 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक की समय अवधि नाइट कर्फ्यू के लिए निर्धारित की गई है और 15 जनवरी तक PUNJAB में नाइट कर्फ्यू रहेगा।
हम्म।
इसके साथ ही जो स-, स-, जो शिक्षण संस्थाएं हैं उन्हें अगले आदेशों तक बंद करने के आदेश दे दिए गए हैं। इसके अलावा जो एसी बस, बस हैं वो भी 50% क्षमता के साथ चलेंगे। होटल, रेस्टोरेंट, बार, मॉल्स जो की अगर बात करें वो भी 50% क्षमता के साथ ही खुलेंगे।
हम्म।
इसके अलावा जो सरकारी कार्यालय हैं या प्राइवेट कार्यालय, वहां पर बिना मास्क की अनुमति नहीं होगी। इसके अलावा दोनों कोरोना के वैक्सीन की डोज लगानी जरूरी है, उस-, उसके सर्टिफिकेट के बिना आपको अनुमति नहीं दी जाएगी। इस तरीके की गाइडलाइंस PUNJAB सरकार की तरफ से जारी कर दिया गया है।
जी।
लेकिन यहाँ पर कांग्रेस की सरकार है और यहाँ पर देखिए जिस तरीके से PUNJAB में चुनाव काफी नजदीक है, आचार संहिता कभी भी लागू हो सकती है, लेकिन सबसे ज्यादा जो चुनावी रैली PUNJAB में इस वक्त कोई कर रहा है वो कांग्रेस पार्टी है।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस पार्टी की तरफ से लगातार चुनावी रैलियां की जा रही है और सबसे बड़ा खतरा अगर संक्रमण का कहीं रहता है तो वो चुनावी रैलियों में रहता है। अभी थोड़ी देर बाद 2:30 बजे एक चुनावी रैली करेंगे, अ, मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी।
बिल्कुल। हम्म।
और जिस तरीके से जो नोटिफिकेशन, जो आदेश, अ, जारी किए गए हैं कोरोना को लेकर, उसमें साफ तौर से कहा गया है कि जो पब्लिक प्लेस है, यहाँ तक कि कार्यालय में भी दो गज की दूरी होनी जरूरी है, मास्क पहनना जरूरी है। लेकिन जो तस्वीरें हम आए दिन देख रहे हैं उसमें कहीं भी मास्क नजर नहीं आते। यहाँ तक कि जो लीडर्स हैं उनकी तरफ से भी कोई मास्क नहीं पहना जाता है। सरकार की तरफ से ये फैसला जरूर लिया गया है क्योंकि बीते दो दिन पहले ही जो कांग्रेस अध्यक्षा हैं सोनिया गांधी, उनकी तरफ से मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी से टेलीफोन पर बात की गई थी और उनसे कहा गया था कि कोरोना के जिस तरीके से आंकड़े बढ़ रहे हैं, ऐसे में आपकी तरफ से सारी जो प्रबंध हैं उसको लेकर पहले ही इंतजाम कर दें।
जी। हम्म।
लेकिन हालांकि कागजों में ये आदेश तो जारी कर दिए हैं, अब ये देखना है कि जमीनी स्तर पर क्या सरकार की तरफ से ये जो प्रतिबंध लगाए गए हैं ये बखूबी निभाए जाते हैं या नहीं, क्या सरकार इसे खुद निभाती है या नहीं, क्योंकि चुनाव नजदीक है PUNJAB में।
जी। हम्म। देखिए बिल्कुल ईशा, ये बड़ी चुनौती अपने आप में है ही कि लोग भी इन गाइडलाइंस का पालन करें। लेकिन इस बीच आपसे ये भी जानना चाहेंगे, जहां हम देख रहे हैं कि लगातार OMICRON के आंकड़े बढ़ रहे हैं, यहां तक कि अब OMICRON के साथ साथ कोरोना के आंकड़े भी बढ़ने लग गए हैं। PUNJAB की क्या स्थिति है, क्या हालात हैं वहां पर कोरोना को लेकर और OMICRON को लेकर?
देखिए देखिए कोरोना के नए वेरिएंट OMICRON की अगर बात करें तो इससे स्थिति कहीं ना कहीं चिंताजनक बनी हुई है। और अभी तक अगर हम बात करें जो सरकारी आंकड़ों में बताया गया है OMICRON का एक ही केस बताया गया है, लेकिन असल में चार केस OMICRON के PUNJAB में पाए गए थे, लेकिन जो चारों मरीज हैं इस वक्त सुरक्षित हैं और उनकी रिपोर्ट भी नेगेटिव आ चुकी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन कोरोना ने कहीं ना कहीं एक बार फिर से चिंता बढ़ा दी है। पटियाला में इस वक्त स्थिति काफी गंभीर बनी हुई है, रोजाना वहां पर आंकड़े काफी ज्यादा आ रहे हैं और बीते 24 घंटे की अगर बात करें 143 कोरोना के मामले रिकॉर्ड पटियाला में किए गए हैं और पूरे PUNJAB की अगर बात करें तो 419 मामले बीते 24 घंटे में रिकॉर्ड किए गए हैं। ऐसे में जो पटियाला की अगर मैं बात करना चाहूं, दिल्ली के मुख्यमंत्री और आप सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल कुछ दिन पहले ही शांति मार्च पटियाला में निकाल के गए थे और कुछ दिन पहले ही चंडीगढ़ पहुंचे थे। विक्ट्री मार्च उनकी तरफ से निकाला गया था, जगह जगह चुनावी रैली अरविंद केजरीवाल की तरफ से भी की गई थी, लेकिन वो खुद अब कोरोना पॉजिटिव आए हैं। और यहां तक कि देखिए मेयर चुनाव चंडीगढ़ में 8 तारीख को होने हैं, इसी 8 जनवरी को, और कहीं क्रॉस वोटिंग ना हो इसके डर से आम आदमी पार्टी की तरफ से अपने सभी पार्षदों को दिल्ली में रखा गया है। और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की अगर बात करें तो उनकी तरफ से लगातार उनसे बातचीत की जा रही है, उनके संपर्क में हैं और केजरीवाल साहब खुद पॉजिटिव आए हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसे में कोरोना गाइडलाइंस के अनुसार अगर हम बात करें, नियमों के तहत ये कहा जाता है कि अगर कोई संपर्क में आता है तो उसे भी 7 दिनों के लिए खुद को आइसोलेट करना होता है।
जी।
8 जनवरी को यहाँ पर मेयर चुनाव है और आज नामांकन की अंतिम तिथि है। ऐसे में जो नेता लोग हैं वो खुद ही कोरोना गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में ये कहना कि लोग इसको फॉलो करेंगे बहुत ही मुश्किल है। जी।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका ईशा। और ऐसे में हम भी यही अपील करेंगे कि सभी मास्क जरूर लगाएं, दो गज की दूरी का पालन जरूर करें अगर कोरोना से जंग लड़ना है तो।